C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है नवीं कक्षा के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक गुलजार उर्दू भाग एक।
पेश है नवीं जमात के लिए उर्दू की मुआविन दरसी किताब गुलजार उर्दू।
अब प्रस्तुत है गुलजार उर्दू भाग एक का पांचवा पाठ।
Ali Sikandar Jigar Muradabadi. सफ़ा तेरह। तारुफ़ शायर Ali Sikandar Jigar Muradabadi. पैदाइश अठारह सौ नब्बे, इंतकाल उन्नीस सौ अट्ठावन। अली सिकंदर नाम जिगर तखल्लुस था। ज़िला मुरादाबाद, उत्तर प्रदेश में पैदा हुए। इब्तिदाई तालीम घर पर हासिल की। फितरी शायर थे। कमसिनी से शायरी का आगाज़ किया। जिगर का इंतकाल उत्तर प्रदेश के शहर गोंडा में हुआ। जिगर मुरादाबादी की शायरी में सरमस्ती और सरशारी की कैफियत है। हुस्न इश्क के मामलात को उन्होंने वालिहाना अंदाज में बयान किया है। तक़सीम हिंद के बाद उन्होंने ऐसी गज़लें भी कही हैं जिनमें असरी शऊर और फ़िक्र का उन्सुर नुमायाँ है। सादगी, रवानी और मौसीक़ियत जिगर के कलाम की ख़ास खूबियाँ हैं। उनके शायरी मजमुए दाग़ जिगर, शोला तूर और आतिश गुल हैं। सफ़ा चौदह। गज़ल गो शायर Ali Sikandar Jigar Muradabadi की गज़ल।
अब पेश है जिगर मुरादाबादी की गज़ल। Kabhi Shakh o Sabz w Barg पर, कभी गुंचा गुलो खार पर। Kabhi Shakh o Sabz w Barg पर, कभी गुंचा गुलो खार पर। मैं चमन में चाहे जहाँ रहूँ, मेरा हक है फसले बहार पर। मैं चमन में चाहे जहाँ रहूँ, मेरा हक है फसले बहार पर। मुझे दीना गैज़ में धमकियाँ, गिरी लाख बार ये बिजलियाँ। मुझे दीना गैज़ में धमकियाँ, गिरी लाख बार ये बिजलियाँ। मेरी सल्तनत यही, आशियाँ मेरी मिल्कियत यही चार पर। मेरी सल्तनत यही, आशियाँ मेरी मिल्कियत यही चार पर।
अजब इनक़लाब ज़माना है, मेरा मुख्तसर सा फ़साना है। अजब इनक़लाब ज़माना है, मेरा मुख्तसर सा फ़साना है। यही अब जो बार है दोश पर, यही सर था ज़ानुए यार पर। यही अब जो बार है दोश पर, यही सर था ज़ानुए यार पर। मेरी सम्त से उसे ऐ सबा, ये पयामे आखिरे गम सुना। मेरी सम्त से उसे ऐ सबा, ये पयामे आखिरे गम सुना। अभी देखना हो तो देख, जाके ख़िज़ां है अपनी बहार पर। अभी देखना हो तो देख जाके ख़िज़ां है अपनी बहार पर। मैं रहीने दर्द सही मगर, मैं रहीने दर्द सही मगर, मुझे और चाहिए क्या जिगर। मैं रहीने दर्द सही मगर, मुझे और चाहिए क्या जिगर। गमे यार है मेरा शेफ्ता, मैं फरेफ्ता गमे यार पर। गमे यार है मेरा शेफ्ता, मैं फरेफ्ता गमे यार पर। Ali Sikandar Jigar Muradabadi.
मश्क। सवालों के जवाब लिखिए। सवाल नंबर एक।
मतले के पहले मिसरे में बहार से मुतालिक कौन कौन से लफ्ज़ आए हैं?
सवाल नंबर दो।
मतले में मेरा हक है फ़स्ले बहार पर से क्या मुराद है? तफसील से लिखिए।
सवाल नंबर तीन।
गज़ल के काफ़ियों की निशानदेही कीजिए।
सवाल नंबर चार।
शायर ने सबा के ज़रिए अपने दोस्त को क्या पैगाम भेजा है?
इसी के साथ ये सबक ख़त्म हुआ।
गुलजार उर्दू भाग एक का पांचवा पाठ यहाँ समाप्त हुआ। इसके बाद पाठ छः आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T.